दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे karela jamun juice के बारे में। देखिए, ये जो karela jamun juice है ये बैद्यनाथ कंपनी का है। आप चाहें तो किसी और ब्रांड का भी ले सकते हैं, फायदे सबके ही सेम होते हैं। तो ये karela jamun juice के क्या फायदे होते हैं, कैसे आपको लेना होता है, इसके साइड इफेक्ट क्या हो सकते हैं और सावधानियां, सारी जानकारी इस वीडियो में दूंगा, तो इसीलिए इस वीडियो को आपको पूरा देखना है। देखिए, ये जो बैद्यनाथ का karela jamun juice है ये आपको जो भी लोकल आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर होते हैं वहां से आपको ये उपलब्ध हो जाएगा, या फिर मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऑनलाइन खरीदने की लिंक दे दूंगा, जिसके जरिए आप इसे घर बैठे-बैठे भी मंगा सकते हैं और इसके प्राइस के बारे में भी आप जानकारी ले सकते हैं। तो अब मैं आपको इसके फायदे बताऊं उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि जो baidyanath karela jamun juice है ये हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक है और इसमें ना ही कोई कलर और ना ही आर्टिफिशियल फ्लेवर है, जो कि इस प्रोडक्ट की सबसे अच्छी बात है। तो चलिए फिर अब बात करते हैं इसके फायदों के बारे में। तो देखिए, ये जो karela jamun juice है ये हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होता है। इसके बहुत सारे फायदे हैं। इसका पहला फायदा यह है कि ये जो है शुगर लेवल को मेंटेन करने का काम करता है। अगर शुगर लेवल जो है हाई हो गया है तो उसको नियंत्रित करने में ये काफी बढ़िया काम करता है karela jamun juice. इसके अलावा देखिए, अगर आपको भूख कम लगती है, खाने का मन ही नहीं करता, जितना खाना आपको खाना चाहिए उतना आप नहीं खा पाते, तो उस कंडीशन में भी आपके लिए फायदेमंद होता है। देखिए, ये जो है आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को बेहतर करता है, पाचन क्रिया को सही रखता है, जिससे आपकी भूख बढ़ती है। इसके अलावा ये कब्ज यानी constipation और बवासीर की समस्या में भी उपयोगी है। इसके अलावा देखिए, ये ब्लड प्यूरिफायर है, यानी ये खून को भी साफ करता है। साथ ही आपके चेहरे पर कील मुहासे या पिंपल्स वगैरह हो जाना या दाने वगैरह हो जाना या झाइयां, तो इस टाइप की स्किन से संबंधित समस्या है तो उसमें भी ये बढ़िया काम करता है। इसके अलावा ये कोलेस्ट्रॉल को कम करता है, जो एलडीएल जो होता है, जिसे हम बैड कोलेस्ट्रॉल कहते हैं, जो कि हमारे ब्लड में होता है, उसको भी ये कम करने में मदद करता है। इसके अलावा ये आपकी आंखों के लिए भी अच्छा है और साथ ही ये आपके लीवर को भी स्वस्थ रखता है। तो दोस्तों, इस प्रकार से देखा आपने कि इसके कितने सारे फायदे हैं। दोस्तों, अगर बात करें कि आपको इसे कैसे लेना होता है तो देखिए, एक गिलास पानी में आपको इसे तीस एम एल है वो लेना होता है और देखिए इसे आप दिन में दो बार है वो ले सकते हैं। दोस्तों, आपको इसे खाना खाने से पहले है वो लेना होता है। दोस्तों, इसे मेल फीमेल कोई भी ले सकता है, लेकिन जो महिलाएं प्रेग्नेंट हैं वे इसे ना ले बिना डॉक्टर की सलाह किए बिना। इसके अलावा अगर बात करें बच्चों की, तो बच्चों को भी देने से पहले डॉक्टर से जरूर सलाह लें, क्योंकि देखिए डिपेंड करता है कि बच्चे की उम्र कितनी है।
अगर बात करें इसके साइड इफेक्ट की तो इसका कुछ भी साइड इफेक्ट नहीं है, लेकिन फिर भी देखिए इसे लेने के बाद अगर आपको कुछ भी हेल्थ में इशू लगता है तो आप इसे लेना है वो बंद भी कर सकते हैं और अधिक जानकारी के लिए आप डॉक्टर से भी सलाह वो ले सकते हैं। देखिए लास्ट में इतना मैं आपसे जरूर कहना चाहूंगा कि अपने खाने पर भी विशेष ध्यान दीजिए, हेल्दी फूड लीजिए, फाइबर वाला खाना खाइए और टाइम पे खाइए और टाइम पे सोइए। देखिए दिन भर सही मात्रा में पानी जरूर पीजिए, एक्सरसाइज जरूर करिए, जिससे आपका शरीर जो है वो काफी स्वस्थ बने रहेगा और आप इस karela jamun juice के और भी भरपूर फायदे हैं वो ले पाएंगे। तो दोस्तों ये थी karela jamun juice के बारे में कुछ महत्वपूर्ण भरी जानकारी। देखिए अगर फिर भी कोई क्वेश्चन आपके मन में चल रहा हो इस karela jamun juice को लेकर तो आप मुझे कमेंट्स के द्वारा भी पूछ सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब भी जरूर करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। My name is Jitesh and thank you so much for watching.